तो आज हम आपके लिए बहुत ही कमाल की धाली की रेसिपी लेगी हैं जिसमें हमने सभी चीजें बहुत ही हल्दी चूस किया है इसे उप्रिड़ीन के साथ बनाया है कोई भी इसको पहले बात में सूपले बना सकता है पर अगर हमारी रेसिपी को फॉलू करता है तो जादा टाइम वेस्ट में करते हैं फटा फट्से चलते हैं किच्ण ले को देखे लेखने पान लिया है तो में थेल दाला है यहां पर त बढ़ी असा कलर आलो का आ चुका है आप देख सकते हैं तो डाइस्ट अनियर हमने डाल दिया है इसको भी हमने कोप करना है बहुत ज्यादा ऐसे कोप नहीं करना कि यह कल जाए एक तमसे यह थोड़े खड़े खड़े रहने चाहेंगे तो तो माटर की बीज निकाल के डाल द इसको भी एक मिट के लिए चला लेंगे बहुत जादा ओवर कुक हमने नहीं करना है में सब्चूं का कलर बिलकुल वैसा ही बना नहीं चाहिए तो यहां पर हमने जो बुने हुए चने होते हैं उसको मिक्स जाना पीस लिया है उसका पॉडरेस में डाला है बहुत ही बढ़ इसको बढ़े मिक्स करेंगे तीन से चाह मिनट इसको हमने हाइ फ्लेम पर कोप करना है तो लीजिए बहुत ही कमाल की कलरफूल सब्ची रही है दोसरी रस्पी बनाते है पैन लिए जेरा डालें और इसको हमने को कर लिए तोड़ी सी प्यास डाल की भी कोप कर लिए ठीज क प्रेовой दुझाना है। नमग, स्वाधिन सा रेट चिली पॉडर, अल्दी ठालें वाप, मैजीट मसालर, सुनम पूप.. पीनट पाउड़र हम नी यूज किया तो पहले हमने चने का यूज किया था तो पीनट पाउडर ंखें को आई, थोड़ाइस ठादोबे- हमकाने, बून लिया है तो मल्टी टास्किंग कर रहे हैं, साथ साथ सभी चीज़ें बनती जा रहे हैं, तब हमारी थाले बनके रेडी होगी, मकाने हमने साइप पर रखती हैं, तो इस मताले को भी चेक कर लेती हैं, बड़ी असे सॉफ्ट हो चोकिया है टमाटर, तो हमने इस टेज पर आलो डाल दी है, आदा कप में पानी डाला है, मूली की पत्ती की सब्जे बनाने जा रहे हैं, बहुत ही कमाल की बनती एक बर बनाके जरूर देखना, इसको हमें इसमें मिक्स करेंगे, साथ से आट मिनट कवर करके रखतेंगे, सभी चीज़ें बड़ी से कूख हो जाएंगी, सॉफ्ट ह सब्जे बनती रहेंगे, साथ में हमने दूद रख दिया है, उसमें हमने मखाने को 1-4 पााड़ कर लिया था, वे लाइक चीज़े लाटे डाला है, उसको पहले ही डाल देंगे, बहुत बहुत साथा गरम दूर्मे, सभी चीज़ों की गांठे बड़ बढ़ जाते हैं, सब सब्जी रेडिए, हमने सब्जी सब्जी कर सब्जी है तो लोबन बेग बर्नट के हम इस से तो do तो यहां पर हमने फ्लेवर को और इनायंस करने के लिए थोड़े सा कस्टड पाउडर दूर में मिक्स करके डाल दिया है और इसको भी हम चलाते जाएंगे दू बार डालेंगे एक तुम से ना डाले क्योंकि कस्टड पाउडर बेस पर जाकर बैच जाता है तो हमारी जो डिस अपनी ध्यान रखना है इसको स्टॉर करते रहेंगे हम बहुत साथा गाड़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद और गाड़ा हो जाएगा चीनी डाल के गैस बांकर के ठंडा गर के फ्रीज में रखतेंगे तो यहां पर हमने सावत मूंग लिए हैं इसको दो गन आदे हैं देशी ही डाल देंगे जिसके साथ सबची का दाल का फ्लीवर बहुत ही कमाल का आने वाला है और हमारा कूख का डगाल्कन बिल्कल गंदा नहीं होगा तो तो चलिए तक-तक हम बीचूट का राईते अनली करी रखते हैं वानफोट का पानी में इसको बाइल करने क तो देके बाद हमने भी रूट को मिक्सेजार में डालेना है और इसके हमने प्यूरिकर लेने हैं। देह को स्मूध कर लिया है जीरा पाउडर डालेंगे, काला नमक है थोड़ी से चली फ्रीक्स डालेंगे। यूजी पाउडर भी यूज़ कर सकती है। बीटरूट के पेस्ट को चान लेंगे, सेरेशी बिए रहा होंगे, जा कोई मोटी कान रह जाते हैं, वो निकल जाएंगे, स्मूल्थ सा पेस्ट हमें मिल जाएगा, तो इसको हम करड में डाल देंगे, और बड़ी असा मिक्स देंगे, बहुत ही कमाल का, एक्तम बढ़िया ब बहुत ही कम मेनत के साथ, तम फेंटास्टिक दाल बनके, रड़ी होगे तड़का बना लेंगे, तक हम देशी के में बनने वाले हैं, थोड़ा सा जीर डालेंगे, ड्राय रड़ चिली डालेंगे, हलका सा कोग करेंगे, मिर्ची का कलर चीज ना होई, आप ध्यान लखेंग तड़का हमने दाल के उपर डाल दिया है, बहुत ही कमाल की रेस्टोरेंट से सौग ना बढ़िया हमारी दाल बनके रेड़ी है, तो लीजिए सारी सब्चिया हमने दहीं डिजर्ट के साथ प्लेट में अरेंज कर दिया है, बहुत ही कमाल की हमारी धाली बनके रेड़ी हु कि मज़े आने की फूल गरेंटी है थेंक्स फूर वाचिंग टीक एर एंड बाबाई